नमस्कार दोस्तों, मैं आपका अपना श्रावण CLC Sikar से, मेरे साथ मेरे सीनियर बोटनी के सीनियर फैकल्टी सर्वेश यादव। आज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से आप चर्चा करने जा रहे हैं STSE 2022 state level talent search exam 2022 जो टेंथ और ट्वेल्थ क्लास के बच्चों की होती है, उसके VIDEO SOLUTION से पहले आपसे हम चर्चा करने जा रहे हैं। ये एग्जाम आज 18 दिसंबर को हुआ है, एक अच्छा एग्जाम बच्चों का गया। निश्चित रूप से आपने इसकी अच्छी प्रिपरेशन की है। ये एग्जाम मूल रूप से वो बच्चा देता है जो प्री फाउंडेशन का बच्चा होता है। तो आपकी CLC किस प्रकार से प्रिपरेशन कराती है उसकी चर्चा हम कर लेते हैं। Sikar में हम लोग 6, 7, 8, 9, 10 प्री फाउंडेशन लेते हैं, 11, 12, 13 NEET और JEE और NDA के कोर्सेज लेते हैं। Sikar में अपना खुद का स्कूल है सीबीएसई का, CLC इंटरनेशनल स्कूल, जो 26 जनवरी 2023 बसंत पंचमी से अगले साल के एडमिशन वहां स्टार्ट हो रहे हैं। राजस्थान बोर्ड का स्कूल अपना केवीएम है, कहने की बात ही नहीं है। तो Sikar में हमारा खुद का अपना स्कूल है सीबीएसई का, आरबीएसई का, NEET के लिए, JEE के लिए, NDA के लिए, और कहां से, सिक्स क्लास से। तो आप केवल स्कूल कराना चाहते हो तो आप स्कूल डाल सकते हो। आपको प्री फाउंडेशन कराना है, फाउंडेशन कराना है, टारगेट है तो जुड़ सकते हैं CLC के साथ। इसी के साथ अलवर हमारा खुद का सेटअप है, जहां हमारा खुद का स्कूल है केवीएम, वो राजस्थान बोर्ड का है। वहां 8, 9, 10 प्री फाउंडेशन है, 11, 12, 13 NEET और JEE दोनों कोर्स चलते हैं। कोरोना से पहले आप जानते हैं जयपुर सेंटर था हमारा, कोरोना में उसको हमने पोस्टपोन कर दिया था। तो 26 जनवरी 2023 वही बसंत पंचमी के दिन वापस उसको हम रीलॉन्च कर रहे हैं, रीओपन कर रहे हैं। वहां भी 8, 9, 10 चलेगा प्री फाउंडेशन, 11, 12, 13 NEET और JEE दोनों पे चलेगा। हाँ, Sikar में प्री फाउंडेशन 6, 7, 8, 9, 10 से है, अलवर जयपुर में 8, 9, 10 से। तो जुड़े CLC के साथ, एक अच्छी इंस्टीट्यूट जहां प्रॉपर बच्चों के साथ मेहनत करके जिसने एक पूरे Sikar को पहचान दी, एक व्यवस्थाओं के साथ, इसका अपना खुद का स्टडी मटेरियल, खुद की test series, एक अच्छी योग्य सक्षम टीम, एक सक्षम मैनेजमेंट के साथ एक काम करती है। तो दोस्तों देखें VIDEO SOLUTION STSE tenth class का भी और ट्वेल्थ क्लास का भी, ठीक है डियर। और अगले सेशन के सारे एडमिशन का प्रोसेस हमारा स्टार्ट हो रहा है 26 जनवरी 2023, उसमें बसंत पंचमी है, उस दिन से नए सेशन के एडमिशन स्टार्ट हो जाएंगे। तो आप Sikar आए, विजिट करें, अलवर, जयपुर, Sikar विजिट। हाँ, जयपुर का एड्रेस आप जानते हैं, वो गोपालपुरा बाईपास पे जो पहले हमारा सेंटर था उसके पास ही बिल्डिंग हमने ली है। अलवर सेंटर आप जानते ही हैं, Sikar वेल नोन एड्रेस अपने आप में है। ओके दोस्तों, नमस्कार।
नमस्कार विद्यार्थियों, मैं धर्मेंद्र चौधरी, टीम CLC। आज हम ट्वेल्थ क्लास में जो LCT पेपर लगा था हिंदी में, उसका सॉल्यूशन देखेंगे। तो पहला क्वेश्चन है इसमें कि निम्नलिखित वर्णों में अंतस्थ व्यंजन है। अंतस्थ कौन सा पूछा है? अंतस्थ। अंतस्थ व्यंजन इसमें न, क्ष, अण, यह अंतस्थ नहीं है, इसमें र है, वो अंतस्थ व्यंजन है। तो सेकंड ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। सेकंड क्वेश्चन, अ एवं ग वर्णों का उच्चारण स्थान है। अ और ग है, उसका उच्चारण, उच्चारण स्थान कौन सा है? ये मतलब इसका उच्चारण कहां से होता है? इसका उच्चारण हो जाएगा कंठ। कंठ से अ ग, तो किससे बोला जाता है? कंठों से। तो इसका फर्स्ट है वो सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों में तद्भव शब्द है। क्या पूछा है? तद्भव, तत्सम नहीं पूछा है, तद्भव। कपाट, कंटक, काक और किसान। तो किसान शब्द है वो कौन सा है? तद्भव शब्द है। तो इसका ऑप्शन है वो चौथा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित संज्ञाओं में व्यक्तिवाचक संज्ञा है। कौन सी संज्ञा पूछी है? व्यक्तिवाचक संज्ञा पूछी है। तो शैशव, इसमें व्यक्तिवाचक संज्ञा नहीं है। पशुता, इसमें भी व्यक्तिवाचक संज्ञा नहीं है। भारत, इसमें व्यक्तिवाचक संज्ञा है। पक्षी, इसमें व्यक्तिवाचक नहीं है। तो इसमें पक भारत है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो तीसरा है इसका ऑप्शन, वो सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, परिमाणवाचक विशेषण का उदाहरण है। परिमाण किसका पूछ रहा है? परिमाणवाचक विशेषण का। थोड़ा, उस, काला, मीठा। तो इसका आंसर सही क्या है? थोड़ा। पहला है वो इसका राइट हो जाएगा। तो परिमाणवाचक विशेषण का उदाहरण है थोड़ा, तो पहला है इसका राइट आंसर। नेक्स्ट, मैं अपनी पुस्तक पढ़ रहा हूं, वाक्य में रेखांकित शब्द में सर्वनाम का प्रकार है। मैं अपनी पुस्तक पढ़ रहा हूं, मैं अपनी, तो यहां अपनी पुस्तक पढ़ रहा हूं, इसमें अपन को पूछा है सर्वनाम कौन सा है? पुरुषवाचक, मैं अपनी पुरुषवाचक नहीं है, अनिश्चय नहीं है, संबंध नहीं है, निजवाचक है। मैं अपनी पुस्तक पढ़ रहा हूं, इसमें कौन सा सर्वनाम हो जाएगा? निजवाचक सर्वनाम। तो इसमें कौन सा ऑप्शन सही है? थर्ड ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित वाक्यों में किस वाक्य में गुणवाचक विशेषण का प्रयोग हुआ है? क्या पूछा है? निम्नलिखित वाक्यों में किस वाक्य में गुणवाचक विशेषण, कौन सा पूछा है? गुणवाचक। काला कुत्ता डरावना है, कुत्ता कैसा है? काला। ठीक है। पांच लीटर घी दो, ये कश्मीरी सेब है, उस पुस्तक को पढ़ो। तो यहाँ क्या पूछा अपन को? गुणवाचक विशेषण। तो इसमें गुण किसमें है? पहले में, काला कुत्ता डरावना है, तो इसका फर्स्ट ऑप्शन है वो राइट हो जाएगा। तो इसका पहला है वो सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गुणवाचक तद्धित प्रत्यय का उदाहरण है। गुणवाचक तद्धित प्रत्यय में अपन को इस ऑप्शन में और तो कोई लगता नहीं है, अपन इसको मान सकते हैं। मानवता, जादूगर भी नहीं है, राष्ट्रीय भी नहीं है, मानसिक भी नहीं है, तो बच्चा कौन सा? मानवता। तो गुणवाचक तद्धित प्रत्यय का उदाहरण है वो क्या है? मानवता। तो इसमें सेकंड ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित वाक्यों में किस वाक्य में अपादान कारक का प्रयोग हुआ है? कौन से कारक का? अपादान कारक। इस मंदिर में अनेक मूर्तियां हैं, मेरी उम्र 50 वर्ष है, पुलिस ने चोर को दंड दिया, गुरु शिष्य से शिक्षा ग्रहण करता है। अपने को कारक कौन सा पूछा अगले ने? अपादान। कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए अपादान से, तो एक तो से दो अर्थों में आता है, एक तो अलग होना और एक होता है के द्वारा। तो यहां गुरु से शिक्षा ग्रहण कर रहा है, किससे शिक्षा ग्रहण कर रहा है? गुरु से, तो के द्वारा, तो इसमें हो जाएगा अपादान कारक। इसमें चौथा ऑप्शन इसका राइट माना जाएगा। तो इसमें अपादान कारक का प्रयोग कौन सा हुआ है? गुरु शिष्य से गुरु, सॉरी शिष्य गुरु से शिक्षा ग्रहण करता है, तो इसका चौथा ऑप्शन है वो राइट माना जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, संभाव्य भविष्य काल का वाक्य है, किसका पूछा है? संभाव्य भविष्य काल। संभाव्य भविष्य काल क्या है? किस किसान खेत जोत रहा होगा, प्रशांत खेल रहा है, अविनाश ने गाना गाया, अब मैं चलूं। अपने को पूछा गया है संभाव्य, तो इसमें संभाव्य भविष्य काल है वो है अब मैं चलूं, तो चौथा ऑप्शन है इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट, आजन्म सामासिक पद में समास है। आजन्म शब्द है, उसमें सामासिक पद में समास कौन सा है? तो अव्ययीभाव समास है, उसमें पहला पद प्रधान, पहला पद में उपसर्ग, इसमें उपसर्ग अव्ययीभाव में है, आजन्म जन्म भर, तो इसमें कौन सा समास आ जाएगा? अव्ययीभाव समास। तो चौथा ऑप्शन है वो राइट हो जाएगा, क्योंकि अव्ययीभाव समास में क्या होता है? पहला पद प्रधान होता है, वो पद अवयव होता है और वो पद ही उपसर्ग युक्त होता है। तो पहला पद क्या है? उपसर्ग आ, आ उपसर्ग लगा हुआ है, तो इसमें कौन सा समास हो जाएगा? अव्ययीभाव समास। नेक्स्ट क्वेश्चन, इस समास में पहला पद गौण व दूसरा, इस समास में पहला पद गौण और दूसरा पद प्रधान होता है। इसमें कारक में विभक्ति चिन्हों का लोप हो जाता है। यह समास कौन सा है? कारक चिन्ह आते हैं हमेशा तत्पुरुष समास में, ठीक है। तो इसमें क्या पूछा अपन को? इस समास में पहला पद गौण भी होता है, दूसरा पद प्रधान होता है और इसमें कारक चिन्ह विभक्तियों का लोप हो जाता है। तो इस समास कौन सा है? तत्पुरुष समास। तो इसमें सेकंड ऑप्शन है वो राइट हो जाएगा, तत्पुरुष समास। तो इसका ऑप्शन कौन सा है? सेकंड राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कमल के समान चरण समास विग्रह का सामासिक पद है। कमल के समान चरण, किसके समान? कमल के समान। तो इसमें कौन सा सामासिक पद है? तो इसमें हो जाएगा चरण कमल, चरण के समान, सॉरी कमल के समान चरण। तो चरण कमल है वो इसका सम, इस कमल के समान चरण का विग्रह का सामासिक पद है। तो इसमें फर्स्ट ऑप्शन है वो राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अत्यधिक शब्द में उपसर्ग है। अत्यधिक शब्द में क्या पूछा है? उपसर्ग जो पहले लगते हैं, उपसर्ग हमेशा पहले, उपसर्ग बाद, सॉरी पढ़ते बाद में। तो अपन को क्या पूछा है? उपसर्ग जो पहले लगा है। तो यहाँ पहले क्या है? अत्यधिक। अत्यधिक में उपसर्ग होता है हमेशा पहला अति, तो इसमें अति कौन से में है? तीसरे में। तो अत्यधिक में कौन सा उपसर्ग है? अति। तो इसमें तीसरा ऑप्शन है वो राइट हो जाएगा, अति शब्द। ठीक है। नेक्स्ट, विपरीत या पीछे अर्थ को प्रकट करने वाला उपसर्ग है। किसको? विपरीत या पीछे को कौन सा शब्द है वो प्रकट करता है? उपसर्ग ऐसा कौन सा है? परा। परा उपसर्ग हमेशा उसका क्या होता है? विपरीत या पीछे। तो इसका फर्स्ट ऑप्शन है वो राइट हो जाएगा, परा। नेक्स्ट, नीरज शब्द का सही पर्याय है। नीरज, नीरज शब्द का सही पर्याय उपवन, व्योम, सैंधव, उत्पल। तो इसका सही हो जाएगा उत्पल। चौथा ऑप्शन है इसका राइट हो जाएगा। किसका? नीरज का पर्याय। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा शब्द समूह है एक ही शब्द का पर्याय है? कौन सा, क्या लिखा है? कौन सा शब्द समूह है एक ही शब्द का पर्याय है? वासन, वासव, सुरेश, मयूख, व्योम, शून्य, अनंत, गोटक, है, अंबर, प्रियंत, प्रियंक, पीयूष। तो इस पर पूछा क्या है? कौन सा शब्द समूह है एक ही शब्द का पर्याय है? इसमें सारे में एक ही शब्द है वो ये प्रकट हो रहा है सारों का एक ही शब्द। व्योम, शून्य, अनंत। तो इसका आंसर हो जाएगा सेकंड। तो उत्तर में कौन सा आंसर है? सेकंड। नेक्स्ट, अठारह, उर्वर शब्द का सही विलोम है। उर्वर का विलोम उल्टा, बंजर, बंकर, बंधन, बुरा, तो इसका उल्टा हो जाएगा बंजर। उर्वर का हो जाएगा उल्टा बंजर, तो फर्स्ट ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, शोक, शोक श्रुति संविनार्थक का सही अर्थ है। बोलने में जैसे लग रहे हैं शोक, शोक, इसका सही अर्थ है दुख और चाव। पहला शोक का दुख और दूसरा शोक का चाव, तो इसका पहला ऑप्शन है वो सही माना जाएगा। तो उन्नीस में फर्स्ट ऑप्शन है वो सही है। नेक्स्ट, रास्ता दिखाने वाला वाक्य के लिए एक शब्द है। क्या? रास्ता दिखाने वाला, तो रास्ता कौन दिखा रहा है? आदर्श नहीं है, राहगीर नहीं है, पतराई नहीं है, पथ प्रदर्शक, ये सही हो जाएगा। पथ प्रदर्शक का मतलब होता है कि रास्ता दिखाने वाला, तो बीच में कौन सा ऑप्शन सही है? चौथा ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध शब्द है। क्या पूछा है? शुद्ध नहीं पूछ रहा है अगला, वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध शब्द, कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं। यहां क्या पूछ रहा है? अशुद्ध शब्द कौन सा है? गणमान्य, मिष्टान, व्यंग्य, विग्रह। देखो ये तीनों मिष्टान सही है, व्यंग्य भी सही है, विग्रह भी सही है, लेकिन ये शब्द है वो गण्य मान्य हो गया, तो इसलिए गण्य मान्य ये ऑप्शन सही हो जाएगा। तो इसका इक्कीसवें में जो फर्स्ट ऑप्शन है वो इसका राइट बना जाएगा, गण्य मान्य, ये अशुद्ध है, अशुद्ध है शब्द। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित वाक्यों में शुद्ध वाक्य है कौन सा पूछ रहा है? शुद्ध वाक्य। अब हम भोजन खाएंगे, अब हम भोजन खाएंगे। सभी छात्रों में रमेश बहुत श्रेष्ठ है, राम ने संकल्प किया, माताजी ने मुझको बुलाया। अब देखो इसमें सबसे शुद्ध शब्द है माताजी ने मुझको बुलाया। अब हम भोजन खाएंगे, सभी छात्रों में रमेश बहुत श्रेष्ठ है, राम ने संकल्प किया, इस सब में चौथा ऑप्शन है वो बिल्कुल शुद्ध है। तो ये वाक्य है माताजी ने मुझको बुलाया, तो चौथा ऑप्शन इसका राइट माना जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, अनावश्यक विपत्ति मोल लेना। अनावश्यक विपत्ति है वो मोल लेना। अर्थ प्रकट करने वाला मुहावरा पूछ रहा अगला कि अनावश्यक रूप से विपत्ति मोल लेना, इसका मुहावरा क्या होता है? तो उड़ता तीर झेलना। स्वाभाविक सी बात है, बहुत सारे लोग बोलते हैं आजकल कि उड़ता तीर लेना, तो ये उड़ता तीर झेलना, अनावश्यक विपत्ति मोल लेना। ठीक है, तो इसका फर्स्ट ऑप्शन है वो राइट माना जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है चौबीस का, जहां मुर्गा नहीं होता क्या वहां सवेरा नहीं होता? अर्थ को प्रकट करने वाला लोकोक्ति। क्या? जहां मुर्गा नहीं होता क्या वहां सवेरा नहीं होता? कि जहां मुर्गा नहीं होता है वहां सवेरा नहीं होता। संसार को जगाने वाला मुर्गा मारा जाता है, मुर्गा नहीं हो तो सूरज जगाने वाला काम करता है। संसार में किसी के अभाव में कोई कार्य नहीं रुकता, संसार में सारे कार्य अपने आप होते रहते हैं। नहीं, इसका राइट आंसर हो जाएगा संसार में किसी के अभाव में कोई कार्य भी नहीं रुकता, इसलिए इसका तीसरा ऑप्शन है वो राइट माना जाएगा कि, कि संसार में किसी के अभाव में कोई भी कार्य है वो रुकता नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित वाक्यों में भाववाच्य का उदाहरण है। किसका पूछ रहा है? भाववाच्य का। भाववाच्य हमेशा नेगेटिव अर्थ प्रकट करता है। देखो इसमें मैं पुस्तक पढ़ता हूँ, सीता ने पत्थर लिखा, रवि ने सवेरे उठा नहीं जाता, राम ने दूध पिया, रवि से सवेरे उठा नहीं जाता, ये नेगेटिव अर्थ प्रकट कर रहा है। तो यहाँ भाववाच्य किसमें आ जाएगा? रवि से सवेरे उठा नहीं जाता, तो इसका तीसरा ऑप्शन है वो राइट माना जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नदी में बाढ़ आ गई, सभी अपना घर बार छोड़ जाने लगे। उपयुक्त वाक्य में किन किन विराम चिन्हों का प्रयोग हुआ है? किसका पूछ रहा है? विराम चिन्ह। अब देखो यहाँ थोड़ी देर रुके, इसको बोलते हैं अर्ध विराम, यहाँ पूरे रुके, इसको बोलते हैं पूर्ण विराम, यहाँ बीच में योजक चिन्ह जुड़ा हुआ है, इसको बोलते हैं योजक चिन्ह जो कड़ी के रूप में जुड़ा हुआ है। तो इसमें कौन से ऑप्शन लिखा हुआ है? अर्ध विराम, योजक चिन्ह और पूर्ण विराम। तो फर्स्ट ऑप्शन इसका राइट माना जाएगा। ये तो अर्ध विराम हो गया, ये योजक चिन्ह हो गया और ये पूर्ण विराम हो गया, तो इसका फर्स्ट ऑप्शन है वो राइट माना जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, लिखते समय कोई शब्द छूट जाता है तो इस चिन्ह को लगाकर ऊपर छूटा हुआ शब्द लिख दिया जाता है, इस चिन्ह को क्या कहते हैं? क्या लिख, अपन किसी चीज को लिख रहे हैं और बीच में अपन से कोई शब्द छूट गया तो इस शब्द, इस चिन्ह को कहते क्या है? तो इसको क्या कहते हैं? त्रुटिपूरक चिन्ह। कोई गलती हो गई और अपन लिख देते हैं तो उसको बोलते हैं त्रुटिपूरक चिन्ह। ठीक है, तो इसका चौथा ऑप्शन है वो राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पुरस्कार शब्द का सही संधि विच्छेद है। क्या पुरस्कार शब्द है, इसका सही संधि विच्छेद पूछ रहा है कि इसका सही संधि विच्छेद क्या है। तो पुरस्कार का सही हो जाएगा, ये आधा अक्षर है तो इसका तो कर देंगे अपन विसर्ग, बाकी ऐसा कैसा लिख देंगे। तो पूरा है प्लस कार, ये कौन से में लिखा हुआ है? फर्स्ट में, तो 28 में फर्स्ट ऑप्शन है वो अपना राइट माना जाएगा। तो पूरा प्लस कार, ये इसका सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पावक शब्द में संधि का प्रकार है, किसमें पूछ रहा है? पावक शब्द में संधि का प्रकार पूछ रहा अगला। तो पावक शब्द में कौन सी संधि है? गुण भी नहीं है, यण भी नहीं है, अयादि संधि है, और वृद्धि भी नहीं है। तो पावक शब्द में कौन सी संधि है? अयादि संधि। ठीक है, तो पावक शब्द में संधि कौन सी है? अयादि संधि। तो इसका तीसरा ऑप्शन है वो राइट माना जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनु प्लस एसन, क्या लिखा हुआ है? अनु प्लस एसन संधि विच्छेद का सही संधि है। क्या लिखा है? अनु प्लस एसन। तो अन्वेषण शब्द अपने सुना है, तो इसमें अन्वेषण कौन सा है? अनु प्लस एसन, अन्वेषण। तो इसमें फर्स्ट में लिखा हुआ है, इस पे दो मात्रा लगी हुई है, इस पे अन्वेषण है, इस पे अन पूरा है। तो अपन को क्या लिखना, पहला ऑप्शन है वो राइट माना जाएगा, अन्वेषण। तो कौन, कौन सा ऑप्शन सही हो गया? फर्स्ट ऑप्शन इसमें राइट माना जाएगा, अन्वेषण। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है कृतघ्न। क्या लिखा है? कृतघ्न शब्द का सही अर्थ है। किसका अर्थ पूछ रहा है? कृतघ्न का। तो कृतघ्न शब्द का अर्थ है किए गए उपकार को न मानने वाला। कृतज्ञ और कृतघ्न, तो किए गए उपकार को न मानने वाला। तो सेकंड ऑप्शन इसका सही माना जाएगा। तो इक्कीस के क्वेश्चन में सेकंड ऑप्शन है वो राइट आंसर माना जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अर्थ के आधार पर वाक्य का भेद है। किसके आधार पर पूछ रहा है? अर्थ के आधार पर वाक्य का भेद। सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य, कर्म वाक्य, विधानवाचक वाक्य। तो अपन को किसके आधार पर पूछ रहा है? अर्थ के आधार पर। तो अर्थ के आधार पर वाक्य का भेद है विधानवाचक वाक्य। तो इसमें फोर्थ ऑप्शन है वो सही माना जाएगा। तो चौथा ऑप्शन है वो राइट है इसका। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित वाक्यों में से किस वाक्य में कारक संबंधी अशुद्धि है? क्या पूछा है? निम्नलिखित वाक्यों में किस वाक्य में कारक संबंधी अशुद्धि पूछी है? किसके संबंधित? कारक संबंधी। तो इसमें कारक संबंधी अशुद्धि है, बीमार के लिए शुद्ध गाय का दूध लाओ, वह आम को खाता है, उसने दो कचौड़ी खाई, मानस के रचयिता तुलसीदास जी हैं। तो इसमें क्या लिखा हुआ है कि किस वाक्य में कारक संबंधी अशुद्धि पूछी, शुद्धि नहीं पूछी, अशुद्धि। ठीक है, तो इसमें कौन से वाक्य में अपन को अशुद्धि लगी है? इस वाक्य में है वह आम को खाता है। तो सेकंड ऑप्शन इसका राइट माना जाएगा, वह आम को खाता है, ये कारक संबंधी अशुद्धि है। तो सेकंड ऑप्शन इसका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अलंकार कितने प्रकार के होते हैं? देखो वैसे तो अलंकार तीन प्रकार के माने जाते हैं, लेकिन अपने कोर्स में कितने प्रकार के हैं? तो उसमें दो प्रकार के। तो अपन यहाँ कितने मानेंगे? दो प्रकार। तो पहला ऑप्शन है वो राइट माना जाएगा कि अलंकार है वो दो प्रकार के होते हैं कोर्स के आधार पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, अजो तरियोना ही रहो श्रुति सेवत एक अंग, नाक बास बेसरी लहियो बसी मुकुतन के संग। उपयुक्त दोहे में अलंकार है। क्या पूछा? अजो तरियोना ही रहो श्रुति सेवत एक अंग, नाक मास बेसरी रहो बसी मुकुंद के संग। उपयुक्त दोहे में अलंकार है। इस दोहे में श्लेष अलंकार है। कौन सा अलंकार है? श्लेष, जिसमें एक शब्द के अनेक अर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित काव्य पंक्तियों में किस पंक्ति में उपमा अलंकार है? निम्नलिखित काव्य पंक्तियों में किस पंक्ति में कौन सा अलंकार है? उपमा अलंकार। तो इसमें अपन को बताना है कि अलंकार उपमा कौन सी पंक्ति में है। पुण्येंदु सा मुख खिल गया, कुमुदोनी मानस मोदिनी कही, चरण सरोज पखारन लागा, तरणी तनुजा तट तमाल तरुवर। इसमें तो वह वर्ण की बार बार आवृत्ति हो रही है, तो हो ही नहीं सकता है। तो इसमें रूपी शब्द आ रहा है, इसमें कुमोदी मानस मोदनी आ रहा है, इसमें पुण्येंदु सा, तो इसमें उपमा दी जा रही है। तो ये फर्स्ट ऑप्शन है वो इसका राइट माना जाएगा। तो इसमें फर्स्ट ऑप्शन है वो सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भिन्न अर्थ को प्रकट करने वाला शब्द है। भिन्न अर्थ मतलब अलग अर्थ। मदन, मनोज, अनंग, अधम। तो इसमें ऑप्शन में जो अधम है ये भिन्न अर्थ प्रकट करता है, इसलिए इसका चौथा ऑप्शन राइट माना जाएगा, अधम। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, संबंधवाचक तद्धित प्रत्यय का उदाहरण है। संबंधवाचक तद्धित प्रत्यय का उदाहरण क्या पूछा है? संबंधवाचक तद्धित प्रत्यय का उदाहरण है। मानसिक, खिलौना, भूखा और जादूगर। अपन को बताना है संबंधवाचक का, तो इसमें हो जाएगा मानसिक। ठीक है, तो फर्स्ट ऑप्शन इसका राइट माना जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित शब्दों में प्रत्यय रहित शब्द है। निम्नलिखित शब्दों में प्रत्यय रहित मतलब जिसमें प्रत्यय नहीं है, प्रत्यय जिसमें नहीं हो वो शब्द अपन को बताना है। सूखा, तेली, कृपालु, आलू, इसमें तेली, इसमें सूखा, सब में प्रत्यय है, लेकिन निपट इसमें कोई प्रत्यय नहीं है। तो क्या है? प्रत्यय रहित शब्द। तीसरा ऑप्शन इसका राइट माना जाएगा, निपट। तो तीसरा ऑप्शन है इसका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुंशी प्रेमचंद का मूल नाम है। मुंशी प्रेमचंद का मूल नाम पूछ रहा अगला। मुंशी प्रेमचंद का मूल नाम है धनपत राय। क्या नाम है? धनपत राय। फर्स्ट ऑप्शन इसका राइट माना जाएगा। तो ये अपने LCT में, STSE में 40 क्वेश्चन आए थे जो अपने पूर्ण कर लिए हैं। इसके साथ ही अपना ये पेपर है वो कंप्लीट हो जाता है। धन्यवाद।
Hello dear students, I am Nishant Agarwal, English faculty CLC Sikar. आपका वेलकम करता हूं। कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं कि Best हैं आप सब। और अपना पेपर, अ, STSE का इंग्लिश का जो हमारा हुआ है, अ, CLCT का, ये बे-, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार आपने दिया होगा। प्यारे बच्चों, मैं आपको थोड़ा सा बताना चाहूँगा कि STSE की जो प्रिपरेशन है हमारे यहाँ पर CLC के अंदर प्री फाउंडेशन के रूप में 10th क्लास तक के बच्चे और 12th क्लास यानी STSE जो 12th है इसकी प्रिपरेशन हमारे यहाँ CLC कैंपस में होती है। और रही बात RBSE CBSE के बैच और स्कूल्स बिल्कुल Sikar में, अलवर में चल रहे हैं। साथ ही साथ जयपुर के अंदर भी 6 अप्रैल से जो, अ, रीओपनिंग है हमारी, और वहाँ भी हम वापस एक बार इन NEET IIT के जो बैच हैं वो शुरू करने जा रहे हैं। साथ ही साथ डिफेंस एकेडमी के रूप में भी हम बहुत ही बेहतर, बहुत ही Best, राजस्थान इंडिया का Best एक प्लेटफॉर्म हमने खड़ा किया है, जिसके अंदर आप NDA की प्रिपरेशन करने के लिए भी हमारे साथ जुड़ सकते हैं। चलो इसी के साथ एक बार अपन बात कर लेते हैं पेपर की। LCT 902 CLASS-12th का ये आपका पेपर है और 40 क्वेश्चंस आपके इस पेपर में हैं और 1 क्वेश्चन 1 मार्क है। Uh, read the passage carefully and choose the correct answer for the given alternatives. ये जो आपको ये पैसेज दिख रहा है, my grandmother were good friends, Khushwant Singh के लाइंस हैं ये। खुशवंत सिंह एक राइटर हुए थे, अ, जिनकी डेथ 2010 में हो गई थी। उनके हालांकि अगर हम बात करें चैप्टर्स की, चैप्टर की किस चैप्टर से लिया गया, तो ये बिल्कुल आपके लिटरेचर से ही लिया गया है पैसेज। आपके जो 11th क्लास के जो बच्चे हैं वो जानते होंगे, उनका फर्स्ट चैप्टर शायद ये, या उस उन्हीं की क्लास में एक चैप्टर है ये, खुशवंत सिंह जी का ये चैप्टर है, जिसमें, अ, जो ऑथर है, जो राइटर है, यानी खुद खुशवंत सिंह जी अपनी दादी की बात करते हैं। वो क्या लिखते हैं कि माय ग्रैंड मदर, मेरी दादी, and I, and I were good friends, I were good friends. तो एंड फर्स्ट का आंसर क्या हो गया? And my parents left me with her when they went to live, जब वो चले गए थे शहर में। सेकंड का आंसर क्या हो गया? व्हेन। थर्ड के आंसर की बात करते हैं। अच्छा, to live in the city, शहर में जब वो चले गए, उसके पेरेंट्स चले गए। And for she used to wake me up in the morning and get me ready for the for school. School के लिए माँ क्या करती थी, जो मेरी ग्रैंड मदर थी वो मुझे क्या करती थी, तैयार करती थी। तो इसका फोर हो गया। तो ये चार आंसर्स के साथ एक पैसेज था, यानी चार ऑप्शंस के साथ था कि आप ब्लैंक छोड़े हुए थे कि आप इन, इस पैसेज को क्लियर करो। मेरे हिसाब से जिसको ये लिटरेचर का यानी इस चैप्टर को जिसने पढ़ा है वो आराम से कर सकता है। ट्रेचर्स आपके ट्वेल्थ क्लास की बुक जो है उसमें डीप वाटर आपका एक चैप्टर है, उसमें फर्स्ट जो स्टेज, फर्स्ट जो पैराग्राफ है उस बुक का, उस चैप्टर का, डीप वाटर का, जिसको विलियम डगलस ने लिखा है, उसके अंदर ट्रेचर्स एक वर्ड आता है कि the Yakima river was treacherous. Yakima river जो थी वो डेंजरस थी। परपेचुअल आपके लॉस्ट स्प्रिंग एक चैप्टर है बेटा जी, लॉस्ट स्प्रिंग एक चैप्टर है जिसके अंदर आ, जो कचरा उठाने वाले जो रैग पिकर्स हैं उनके बारे में राइटर लिखती है। वहां से आपको ये वर्ड देखने को मिलेगा। परपेचुअल होता है हैबिचुअल इंसान, यानी उनकी जो एक्सक्यूज था, उनका बहाना था गरीबी दिखाने का, तो यहां पे परपेचुअल का हैबिचुअल। इनोसेंट होता है बिल्कुल ऐसा इंसान जिसका सर अच्छा इसका अपोजिट बताना है, अपोजिट इसका गिल्टी हो जाता है ना, गिल्टी होता है, ये तो आपको आता ही है इतना तो। रिवार्ड किसी को दोगे तो मतलब क्या करोगे आप, पनिशमेंट करोगे, पनिशमेंट। पिलग्रिमेज की स्पेलिंग क्या है भाई साहब? पिलग्रिमेज कहाँ है एमए जी? चलो जी उड़ाओ इसको। तो पार्टिसिपल ये बेटा लिया है आपके चैप्टर नंबर फर्स्ट से, कहां से लिया है? आ, पार्टी, हाँ पार्टिसिपल्स, ये आपके चैप्टर नंबर फर्स्ट जो द लास्ट लेसन है, कौन सा है? द लास्ट लेसन है, लास्ट लेसन से लिया गया ये चैप्टर आपका लास्ट लेसन। उसकी सेकंड लाइन अगर आप देखते हो वहां पे आपको, यानी बुक जब स्टार्ट होती है, ट्वेल्थ क्लास की बुक की बात कर रहा हूं मैं, ट्वेल्थ क्लास की जो बुक है आपकी जिसमें लास्ट लेसन चैप्टर है, उसकी सेकंड लाइन के अंदर ये वर्ड आपको देखने को मिलेगा, पार्टिसिपल के रूल्स। ये आपको मिलेगा एक इलेवेंथ क्लास का जो चैप्टर है, फर्स्ट चैप्टर ही आता है उसमें कि हालांकि मॉर्निंग समथिंग कुछ ऐसा चैप्टर है जिसके अंदर घोड़ा है कोई और मुराद नाम का एक लड़का है और उसने एक घोड़ा चोरी कर लिया। ये दोनों आर्मेनियन लड़के थे, यानी इलेवेंथ क्लास की बुक का सेंटेंस वैसा का वैसा उठा के इसने अल्टरनेटिव पूछ लिया। बताओ जिसको इलेवेंथ ट्वेल्थ का लिटरेचर सारा आ रहा है, ये पेपर उसके लिए कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। क्या है ये, वैसे की वैसी लाइन है, आप देख लो। This story is about A, C about boys, D B.
हैं, कहाँ है बताओ? This story is about A C D B. ये रहा भाई साहब, ये चैप्टर नंबर उसमें है जिसमें एक चैप्टर था, उसी बुक में सेकंड चैप्टर है जिसके अंदर बच्चे जो हैं एक वो वही, अ, all together, if we are all together, अगर हम सभी साथ हैं, उसकी एक लाइन है, ये लास्ट लाइन आती है, लास्ट लाइन यानी चैप्टर कब खत्म होता है ना तो वहां पे आपको ये लाइन मिलती है। वो लड़का अपने पापा को कहता है, क्योंकि उसने उनकी जान बचाई थी ना, उस जहाज डूबते हुए को बचाया था। Hurray you are the best daddy in the whole world, hurray you are the best daddy in the whole world. देख लेना ये कहाँ है, D B A D B, you are the best daddy, D B, अच्छा यहाँ पे सी होगा ना शायद ये, तो D C A B C D ऐसे लिखा है क्या, ए बी, ये शायद सी होगा, सी डी, तो ये हो जाएगा यू आर, बस आप सुन लो, you are the best daddy, यानी डी से ऑप्शन शुरू हो गया, you are the best daddy यानी ये हो गया। The manner of his death, ये बताओ किस चैप्टर का है, बताओ इतना बताओ। वो चैप्टर ना टाइगर किंग वाला, टाइगर किंग आपके ट्वेल्थ क्लास में चैप्टर है tiger king, the tiger king, उस चैप्टर के अंदर है the manner of his death is extraordinary. ऐसा कैसा लाइन उठ के आ गई उस चैप्टर से। नेक्स्ट देखते हैं अपन, द क्लाउड्स आर राइजिंग, ये आपके डॉक्टर सदाओ वाला चैप्टर है द एनिमी, उसमें से वैसी की वैसी लाइन उठ के आ गई है द एनिमी से, क्या, फ्रॉम द ओशन। जब आप चैप्टर शुरू करते हो तो उसका फिफ्थ पैरा जब आप देखोगे उसमें आपको ये लाइन मिल जाएगी। सदाओ ऑफन, ये भी उसी चैप्टर से सदाओ वाला यानी द एनिमी से, ये डॉक्टर थे ना सदाओ, डॉक्टर सदाओ, द ऑफन क्या करते थे, ऑफन प्लेड, खेला करते थे, वैसी वैसी लाइन है वहां से मिल जाएगी। मिस्टर लैम वाला चैप्टर है on the, on the face of it में, है ना, वहां से ही उठाया ये। वॉज स्पीकिंग मिस्टर लैम क्या कर रहे थे। When I was in corridor, ये आपका चैप्टर है द थर्ड लेवल, आपकी बुक है एक, उसके अंदर आपके एक चैप्टर आता है द थर्ड लेवल, उसके अंदर आप उस चैप्टर का थर्ड पेज आप देखते हो, उसकी फर्स्ट लाइन जब आप देखते हो तो आपको ये मिलता है कि when I was in the corridor I, I could hear, यहां पे आपको कुड देखने को मिलेगा। नेक्स्ट है there are clouds in the sky it may rain today, ये डॉक्टर सदाव वाले चैप्टर से नहीं, उस चैप्टर से तो नहीं है ये, क्या आज आसमान में बादल है ऐसी, मतलब ये तो चैप्टर से नहीं पूछा, ये आपको कॉम्प्लेक्स सेंटेंस पूछा, ये वाला सेंटेंस जो है, ये वाला, ये कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है भाई। फिर है सिंपल सेंटेंस पूछा, देखो सब किसी में तो बट आ गया, किसी में येट आ गया, किसी में व्हेन आ गया, थर्ड ऑप्शन।
Two Armenian boys stole, second form दे रखी है, क्या दे रखी है, सेकंड फॉर्म दे रखी है, तो was were plus third form आएगी, was were third form second में हमें देखने को मिल रहा है। A white horse was stolen by two Armenian boys, is it clear? Third, they are were giving, giving, were giving, यानी बीइंग आएगा ही आएगा, बीइंग आएगा ही आएगा, बीइंग भाई साहब यहाँ दो जगह दे रखा है तो लेसन्स के साथ वर आएगा और बीइंग आएगा। First option is the right answer. Reena said to her brother, are वाला सेंटेंस आ गया, यानी इफ वाला सेंटेंस आएगा, इफ यहां दे रखा है यानी option number third, option number third. Next है हुर्रे, हुर्रे यानी एक्साइटेड हो रहा है बंदा, एक्सक्लेम्ड हो रहा है, जोय के साथ एक्सक्लेम्ड हो रहा है, बट यहां पे देखो दैट नहीं दे रखा, लेकिन यहां पे दैट दे रखा है, इसका मतलब second option is the right answer. The man said, इसके अंदर पंक्चुएशन मार्क्स देखने हैं तो ये भी सही है, ये भी सही है, बाकी तो बेटा जी यहां पे ना क्वेश्चन मार्क है पेपर के अंदर भाई, क्वेश्चन मार्क है, ये भी गलत है, और ये फर्स्ट आंसर इसका सही है। My grandmother like everybody's grandmother was an old woman, सही है, पंक्चुएशन मार्क देखने हैं, सही है, यहां पे नहीं आएंगे, तीनों जगह गलत हो रहा है, देखो एक, एक ही थीम पर दे दिए सारे। नेक्स्ट है, ये आपके जो चैप्टर है मैं आपको बता देता हूं, किसी स्टूडेंट को अगर बात नहीं समझ में आई, ये वो है वही खुशवंत सिंह जी वाला चैप्टर है, पोर्ट्रेट ऑफ ए लेडी, उसी से लिया गया चैप्टर है, portrait of a lady, portrait of a lady. An American prisoner war, ये डॉक्टर सदाव वाला चैप्टर द एनिमी से, द एनिमी से लिया गया है। An American prisoner of war, वैसी के वैसी लाइन उठ के आ गई भाई। The lady with pet dog, you met yesterday, whom you met yesterday, whom you met yesterday, whom you किससे, लेडी यू से, तो whom आएगा। Which the word spelled correctly, अब दो नहीं थे क्या क्वेश्चन? अच्छा अच्छा ठीक है, हो गया ये। चलो भैया बढ़ते हैं हम हमारे इस पे। अरे भाई क्या है यार, तुमको ये स्पेलिंग इसमें ई नहीं आएगा, इसमें ई क्यों आएगा भाई साहब, हैं? अपॉर्चुनिटी इसमें भी ई दे दिया, गलत है, ये थर्ड सही है। कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन डबल एम आना चाहिए था, सी ए सी ए नहीं होता, एन ई नहीं होता, यही सही होगा। कम्युनिकेशन, फोर्थ आंसर सही था ना। फ्लाई ओवर फिरोजाबाद, कौन सा चैप्टर है? लॉस्ट स्प्रिंग, किससे लिया गया है? लॉस्ट स्प्रिंग। लॉस्ट स्प्रिंग में जो मुकेश वाला चैप्टर है लॉस्ट स्प्रिंग, हाँ जब ये लाइन पूरा चैप्टर ही खत्म हो जाता है ना लॉस्ट स्प्रिंग वाला, तो लास्ट लाइन है ये ओवर फिरोजाबाद, बुक की लास्ट लाइन है भाई ये।
Now leaving his tomb the first almost 80 years, tut was that was tut was has undergone its scan. Now leaving his tomb for the first time. ये चैप्टर आपके 11th क्लास की बुक से उठाया गया, तो वो है ना जिसमें मिस्र के, मिस्र के अंदर होता है और वो इजिप्ट का रिलेटेड एक चैप्टर है, तुतमा खातून वाला चैप्टर है, उसी से लाइन उठाई हुई है भाई। मिस्टर पियर्सन, बिल्कुल मिसेस डॉर्लिंग वाला ये चैप्टर है आपका, ये भी 11th क्लास की बुक से उठाया हुआ है। उसमें आप ये बट आएगा, बट डन, कहना आसान है करना, करने के बजाय कहना आसान है, के बजाय, यानी ये कंजक-, ये काम कर रहा है कंजक्शन का। द महाराजा वाज हैप्पी, कौन सा चैप्टर है? द टाइगर किंग वाला चैप्टर। उस टाइगर किंग वाले चैप्टर से वैसी की वैसी सेंटेंस उठाया हुआ है, दो आएगा। मतलब मेरे हिसाब से ना इंग्लिश का पेपर किसी को पास करना है ना, बुक पढ़ो भाई साहब। We were placed in the line of girls who were marching into the, यहाँ पे इनटू आएगा ना, marching into the dining room. ये कौन सा चैप्टर है आपको पता है? जो आपकी बुक है ना उसका लास्ट चैप्टर आता है, और, अ, we are, we too are human being से पहले, अ, एक चैप्टर आता है आपका cutting our long hair something, है ना, हाँ, cutting, cutting our long hairs, last memories of childhood, yes वो चैप्टर का नाम है मेमोरीज ऑफ चाइल्डहुड, उसकी ये लाइन है भाई साहब, memories of childhood, 12th class की बुक का चैप्टर है। व्हेन ए पीपल एनस्लेव्ड, ये कौन सा चैप्टर है बताओ? द लास्ट लेसन के अंदर से उठाया हुआ सेंटेंस है, वैसा का वैसा उठाया हुआ है। Age long age, the princess reject the proposal to her marriage, ये भी आपकी 11th क्लास की बुक है, उसके अंदर है थ्री, अ, दो छोटी छोटी सी स्टोरीज दे रखी है जिसमें प्रिंस है ना, प्रिंस, प्रिंस वाला एक चैप्टर, प्रिंसेस वाला एक चैप्टर है जिसमें उसने सबके मैरिज के प्रपोजल रिजेक्ट कर दी क्योंकि वो सीटी बजाती थी, है ना। तो भाई इसमें पूछा है फैजल वो टर्न डाउन होता है रिजेक्ट करना किसी को। One day Maharaja called the दीवान, ये चैप्टर है the tiger king, tiger king से सेंटेंस उठा लिया वैसा का वैसा, मतलब बुलाना, बुलावा, सेंट फॉर। और इसमें आ जाओ भाई, अब क्या बोल रहा है ये, कह रहा है कि आपको पी से टू मिलाओ, सही है क्या? सही है। इलीगल क्या होता है? लॉफुल होता है क्या? किसने बोला? किसने बोला इलीगल लॉफुल होता है? इलीगल लिखा है, लीगल होता तो लॉफुल होता है, यानी क्यू थ्री। टाइनी स्मॉल होता ही है, ये गलत है। अफेक्शन लव होता ही है। एक्सेप्ट करना किसी को, एग्री करना, सही है। फिर पूछा है कि क्यू का फोर, क्यू का फोर रिमूव कॉल थोड़ी ना होता है। सॉफ्ट क्या होता है भाई साहब? सॉफ्ट, सॉफ्ट डेलिकेट सुंदर होता है। और किंग क्या होता है? एग्री होता है, बिल्कुल एग्री होता है साहब, एग्री होता है। तो क्यू का फोर, ये लो जी, उड़ाओ पेपर को, खत्म, ठीक है।
तो इसी के साथ आज की बात को अपन करते हैं खत्म, क्लियर। और कुल मिला के पेपर बहुत बेहतर था। मेरा ये मानना है कि अगर आप ट्वेल्थ क्लास की बुक को अगर आप बहुत अच्छे से पढ़ते हो, बहुत अच्छे से पढ़ते हो, तो लिटरेचर को पढ़ लो, ऑनलाइन में पढ़ लो, हालांकि ग्रामेटिकल तरीके से पढ़ना तो वो तो पढ़ना ही पढ़ना होता है, तो आपका पेपर बिल्कुल फोर्टी के फोर्टी क्वेश्चन राइट हो जाएंगे। मैंने देखा है कम से कम thirty five to thirty six questions आपके लिटरेचर के सेंटेंस वैसे के वैसे बुक से उठ के आएंगे, इलेवंथ और ट्वेल्थ की बुक से। चलो आज के लिए इतना ही। Thank you so much, have a nice day.